हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आपका हमारे आज की इस रेसिपी वीडियो पे। और आज हम आपको बिल्कुल इसी तरह की छोटे वाले कटहल और aloo ki sabji बनाकर दिखाएंगे। इसे बनाने के लिए हमने लिए हैं दो पीस chote kathal और इन कटहलों का वेट अगर हम आपसे कहें तो ये एक के जी ढाई सौ ग्राम के हैं दोनों। तो देख सकते हैं हमने दोनों कटहलों को छीलकर इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और काटने के साथ ही इसे हमने पानी में रखा है ताकि ये ख़राब ना हो सके। इसके साथ दो पीस मीडियम आकार के आलू को छीलकर इसे कटहल के जैसे ही छोटे-छोटे टुकड़ों में काट करके रख लिया है। तो चलिए अब इस स्वादिष्ट सी रेसिपी को आपको हम बनाकर दिखाते हैं। सबसे पहले कटहलों को हम कुकर में पकाएंगे। एक दो बार धोने के बाद फ्रेश पानी के साथ इसे कुकर में डालेंगे। पानी चेक कर लें, कटहल डूबे हुए रहने चाहिए कुकर में। थोड़ा सा नमक डालेंगे पानी के साथ और ढक्कन को बंद करके चार सीटी हाई फ्लेम पर लगने देंगे। तो जब तक हमारे कटहल जो हैं वो पक रहे हैं तब तक हम एक कढ़ाई पर थोड़ा सा ऑयल लेंगे। ऑयल के गर्म होने पर इसमें कटे हुए आलू को डालेंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम पर चम्मच से चलाते हुए कुछ देर फ्राई कर लेंगे। कुछ ही देर में चार-पांच मिनट के बाद जब हमारे आलू अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हों तब हम गैस के फ्लेम को एक बार के लिए बंद करके इसे हम कढ़ाई में से निकालकर अलग रख लेंगे। अब एक ग्राइंडर के जार पर एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे, दो छोटी चम्मच साबुत धनिया, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च के दाने, चार से पाँच सूखे लाल मिर्च लेंगे या इसे आप अपने स्वाद के अनुसार भी ले सकते हैं। पंद्रह सोलह दाने छिली हुई लहसुन और एक इंच कटे हुए अदरक। अब इसके साथ थोड़ा-थोड़ा पानी मिक्स करके मसालों को अच्छे से पीस लेंगे। तो देख सकते हैं हमने मसाला पेस्ट को पीसकर तैयार कर लिया है। इन सारी चीज़ों को तैयार करते करते देख सकते हैं कटहल बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है। चेक कर लेंगे एक बार इसे और कुकर में से कटहल को निकाल कर अलग रखेंगे। अब हम कढ़ाई पर एक से डेढ़ बड़े चम्मच तेल को डालेंगे और इसे गरम करेंगे। तेल के गरम होने पर इसमें हम कुकर में पके हुए कटहल को ऐड करेंगे और धीरे-धीरे चम्मच से चलाते हुए इन कटहलों को हम पाँच से छः मिनट तक हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे।
कटहल को कुछ देर पाँच से छः मिनट अच्छे तरीके से फ्राई करने के बाद अब इसे भी हम कढ़ाई में से निकाल कर अलग रख लेंगे। कटहल को निकाल कर कढ़ाई में डालेंगे 3 बड़े चम्मच तेल और तेल को गरम करेंगे। तेल के गरम होने पर इसमें हम एक चुटकी हींग डालेंगे और हींग के साथ में 3 पीस मीडियम आकार के पतले कटे हुए प्याज। प्याज को थोड़ा सा कम आंच पर चलाते हुए अच्छे से पकाएंगे। प्याज को अच्छी तरह से पका लेने के बाद अब इसके साथ में हम थोड़ा सा कसूरी मेथी डालेंगे और तेल पर लो फ्लेम में कुछ देर के लिए मिक्स कर लेंगे। कसूरी मेथी को मिक्स करके एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और इसे भी हल्का सा मिला देंगे। अब इसके साथ में हम पीसे हुए मसाला पेस्ट को डालेंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम करके मसालों को कम से कम पाँच से छः मिनट तक एक साथ मिक्स करते हुए अच्छे से पकाएंगे। कुछ देर मसालों को फ्राई करने के बाद देख सकते हैं इन मसालों से अब तेल छूटने लगे हैं। तो अब हमें इसके साथ में ऐड करना है टोमेटो प्यूरी। टोमेटो प्यूरी दो पीस पके हुए टमाटरों को पीसकर इसे हमने तैयार किया है। टोमेटो प्यूरी को भी मसालों के साथ मीडियम आंच में चार से छः मिनट तक चम्मच से चलाते हुए इसे अच्छी तरह से पका लेंगे। कुछ ही देर में फ्राई करते हुए टोमेटो प्यूरी और मसाले पक चुके हैं, देख सकते हैं। और अब इसके साथ में फ्राई किए हुए कटहल और आलू दोनों ही चीज़ों को डालकर इसे हम मसालों के साथ मिक्स करते हुए चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम रखें और हल्के-हल्के चम्मच से पलटते हुए इसे आप कुछ देर तक पका लें। कटहल आलू को मिक्स करने के बाद इसके साथ में हम एक गिलास पानी ऐड करेंगे और पानी के साथ डालेंगे एक छोटी चम्मच या अपने स्वाद अनुसार नमक। मिक्स कर लेंगे अच्छे से और इसे हम मीडियम आंच पर कम से कम तीन से चार मिनट ढक कर पका लेंगे।
तीन चार मिनट पकने के बाद अब इसके कवर को ओपन करेंगे और गैस के फ्लेम को कंप्लीट बंद करके चम्मच से एक दो बार इस सब्जी को चलाएंगे। आलू कटहल की स्वादिष्ट सब्जी आपके सामने बनकर तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, आलू कटहल की सब्जी तो हमने बना दिया है, पर इसकी वैल्यू तभी है जब ये रेसिपी आपको पसंद आ जाए। सो प्लीज़ अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है, रेसिपी अच्छी लगती है खाने में, तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।